अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं आयशा ख़ान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल khanay shanay. तो khanay shanay में आज मैं आपको सिखा रही हूँ achari chicken, जो मेरे स्टाइल में मैं बनाती हूँ और बहुत ही फ्लेवरफुल बनती है ये। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे अपने फीडबैक से ज़रूर आगाह कीजिएगा। तो चलें देख लेते हैं कि इसे कैसे तैयार करना है। सबसे पहले आधा किलो चिकन की बना रही हूँ, तो आधा किलो टमाटर हम उबालने के लिए रख देंगे। उसके बाद आधा कप तेल गरम करके उसके अंदर मैं थोड़ी सी यानी एक छोटी प्याज जो है स्लाइस करके डालूँगी ताकि मसाला बन सके। इसे हमें लाइट गोल्डन करना है। जैसे ही ये लाइट गोल्डन हो जाएगी इसमें एक टेबल स्पून भर के लहसुन अदरक का पेस्ट डालेंगे और उसे फ्राई करेंगे। जैसे ही लहसुन अदरक का पेस्ट फ्राई हो जाएगा तो हमने इसमें चिकन ऐड कर देनी है। चिकन अच्छी तरह धो के खुश्क कर लीजिएगा और इसे अब हम प्याज और लहसुन अदरक के अंदर फ्राई करेंगे इतना कि इसका कलर चेंज हो जाए, ये वाइट हो जाए, इसका पानी और खून जो भी हो वो ड्राई हो जाए। अब इसमें हम डालेंगे shan masala achari chicken का और इस पे देंगे थोड़ा सा पानी का छींटा ताकि मसाला हमारा जले नहीं, चिपके नहीं। और इसमें हम इसको थोड़ा सा कोट करेंगे, हल्का सा फ्राई कर लेंगे। इससे हमारी चिकन का फ्लेवर जो है वो बहुत अच्छा हो जाएगा। अब इसके अंदर जाएगा आधा कप दही, जिसको अच्छी तरह फेंट लेना है। अच्छी तरह फेंटने के बाद ये दही हम इसमें ऐड कर देंगे और अब हम इसको दही के पानी में थोड़ा सा कुक करेंगे। दही मिक्स कर दीजिएगा चिकन में। और ये मिक्सिंग का मतलब सिर्फ ये है कि जो भी चीज़ हम इसके अंदर डाल रहे हैं उसका फ्लेवर जो है हमारी चिकन के अंदर इन्फ्यूज़ हो जाए। अब इसे कवर करके हम चार से पाँच मिनट कुक करेंगे। तेल अलग हो जाए, पानी ड्राई हो जाए। अच्छा, ये वाली जो वीडियो है वो मेरे से मिस हो गई है, मैं माज़रत चाहती हूँ। टमाटर जो हमने गलाने के लिए रखे थे उसका छिलका उतार के मैश करके इसमें ऐड किया है। हरी मिर्चें दो तीन ऐड करी हैं और उसके बाद मैंने इस टमाटर के पानी में इसे पकने के लिए रखा था पाँच से छः मिनट। अब इसको हम थोड़ा सा फ्राई करेंगे ताकि हमारा टमाटर जो है वो उसका जो खटास है, उसका जो फ्लेवर है वो भी पूरा जो है चिकन के अंदर अच्छे तरीके से रच बस जाए और तेल जो है उसका अलग हो जाए। जैसे ही तेल अलग हो जाता है, फ्राई हो जाती है, तो उसमें थोड़ी सी मैंने कलौंजी ऐड करी है, थोड़ा हरा धनिया ऐड किया है खुशबू के लिए और कलर के लिए, और जूलियन कटा हुआ अदरक बारीक सा वो ऐड किया है। और हमारी बहुत मज़ेदार सी जो चिकन है वो तैयार हो चुकी है। और आखिर में इसमें हम डालेंगे मज़ीद फ्लेवर एनहेंस करने के लिए आधा कटा हुआ लीमू achari chicken की वजह से, ताकि ये खट्टी सी और मज़ेदार सी बन जाए। तो जनाब बहुत मज़ेदार डिलीशियस सी फ्लेवरफुल हमारी achari chicken जो है वो तैयार है। नान से खाइए, चपाती से खाइए, घर की रोटी से खाइए, बहुत मज़ा देगी। तो मज़े कीजिए और मुझे अपनी दुआ में याद रखिए। अल्लाह निगहबान।